अलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई डीम ड़लो इन नई वीडियो दोस्तों आज आपके बीच एसके राना एक निव मेडिशन को लेकर क्या हुए हैं जिस मेडिशन का नाम है दोस्त अलका सीट्रोन सीरप इस मेडिशन के बारे में जाने से पहले दोस्त आप हमारे वीडियो को लाइक करें और अगर हमारे चैनल पे निव हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए फिरेंड्स हमें देखते हैं अलका सीट्रोन सीरप के बारे में तो दोस्त इसको जानने से पहले हमें यह जाना कि इसका कंपोजिशन क्या है डाइसोडियम दिक्कत हो या लेडिस हो या जेंस हो वो आप उपयोग कर सकते हैं तो चलिए दोस्त हमों देखते हैं कि उपयोग किस बीमारी में करना चाहिए तो उपयोग हमें पिसाब में जलन देता हो या फिकते जैसा पत्री हो उस बीमारी में आप उपयोग कर सकते हैं किनी किनी को यूरिन में प्रोलम हो जाती है, यूरिन नहीं निकल पाता है, जिसके वज़े से कभी-कभी उनका पेट भी दर्द करना, ये उनकी बिमारी हो जाता है दोस्त, और अगर देखा जाए तो कभी-कभी पिसाब के रास्ते में खुजलाहट होना, या फिर किनी-किनी को खासी भी हो जाता है, तो आप इन सारी बिमारियों में इस दवा का उप्योग कर सकते हैं, दोस्त, लेकिन उप्योग करने का किस तरह से खुराक होना चाहिए, आनि कि डोज किस तरह से होना चाहिए, तो आप देख सकते हैं, वेट के अनुसार से अगर आप लेना चाहते तो ले सकते तो वेट आपका हो गया जैसे 15 kg से पलस हो तो आप 5 ml सुभा 5 ml साम इस तरह से ले सकते हैं दो टाइम लेकिन 5 ml सुभा और 5 ml साम डारेक्टली नहीं लेना है जब भी लेना है तो आधा कप पानी हो और एक धकन आने की 5 ml दवाओ इस तरह से सुभा साम आपको लेना है लेकिन अगर देखा जा 30 kg से पलस हो तो वो इंसान किस तरह से लें है तो वो इंसान 10 ml सुभा 10 ml साम बस सैम पर क्रिया इसी तरह से और सुभा साम इस तरह से पिना चाहिए लोस्त और इसकी एक महत्पुन पॉइंट भी है दोस्त जो साइड इफेक्ट में आते हैं तो साइड इफ हो रही है तो चरिये फ्रेंट्स हमें उमीद है कि आप इस मेडिशन से रिलेटेड बहुत अच्छे तरह समझ गया है तो आप वीडियो को लाइक करें और अगर हमारे चैनल पर निव है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्त क्योंकि आपको इसी से बारे की बारे की से जनकारी बहुत सारी चीजें मिलती रहेगी अगर कोई कनफीचन वो इस मेडिशन को लेकर के तो आप मारे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट कर सकते हैं तो चरिये फ्रेंट्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नीव मेडिशन के साथ में दोस्त त कर दो